Advice number one, always remember that you can not control your thoughts. You know, काफ़ी बार ऐसा होता है कि हमारे दिमाग में एंग्जाइटी वाले या बहुत सारे negative thoughts आ रहे होते हैं। ये मेरे बारे में क्या सोचता है, वो लोग मेरे बारे में ज़रूर बात कर रहे हैं, ये मेरे बारे में क्या सोच रही है, एट्सेट्रा। एंड इन ख्यालों की वजह से हम एक नेगेटिव लूप में फंस जाते हैं एंड हम चाहते हैं कि ये ख्याल आने ही बंद हो जाए। एंड इस वजह से हम अपनी पूरी एनर्जी इस चीज़ पे लगा देते हैं कि किस तरीके से इन ख्यालों को आने से रोका जाए, है ना। प्लीज़ रिमेंबर, संदीप महेश्वरी से लेके सदगुरु तक, जिड्डू कृष्णमूर्ति से लेके ओशो तक, से लेके जीसस क्राइस्ट तक, कोई भी ये कंट्रोल नहीं कर सकता कि नेक्स्ट मोमेंट में उनके दिमाग में क्या ख्याल आने वाला है। कोई भी ये चीज़ कंट्रोल नहीं कर सकता। सो, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि ये पूरी एक्सरसाइज ही फ्यूटाइल है। And more than trying to control कि आपके दिमाग में नेक्स्ट मोमेंट पे क्या ख्याल आए, ट्राई टू फोकस ऑन कि आपको एक्शन क्या लेना है। Which brings me to advice number two, understand that your thoughts are temporary. उनको उतनी वेटेज देने की ज़रूरत है नहीं जितनी हम यूजुअली दे जाते हैं, right. And in fact this is something जो कि अगर आप मेडिटेट करो, अगर आप अपने ख्यालों के बारे में सोचने की कोशिश करो, तो आप ये चीज़ रियलाइज़ करोगे कि आपके दिमाग में ज़्यादातर वही ख्याल बार बार निकल के आते हैं जिनके ऊपर आप बहुत ज़्यादा फोकस कर रहे होते हो, जिनके ऊपर आप बहुत ज़्यादा एक्ट कर रहे होते हो। एंड इस वजह से ये समझना बहुत ज़रूरी है कि हालांकि आप ये कंट्रोल नहीं कर सकते कि आपके माइंड में नेक्स्ट ख्याल क्या आएगा, बट आप कुछ हद तक ये कंट्रोल कर सकते हो कि इस जो नया ख्याल आ रहा है उस पर एक्ट करना है या नहीं। एंड that matters. वो वही डिफरेंस क्रिएट करता है कि किस तरीके के ख्याल और ज़्यादा आपके मन में आते रहेंगे। फॉर एग्जाम्पल, um, ये एग्जाम्पल मैं अपने काउंसलिंग सेशंस में बहुत यूज़ करता हूँ कि मान लो आप बहुत साल बाद एक फैमिली डिनर पे गए हो, कज़न से मिले हो, चाचा चाची, ताऊ जी ताई जी, जो भी बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट लोग हैं, एंड फॉर सम रीज़न आप किसी रीज़न की वजह से तो किसी पे गुस्सा हो बहुत ज़्यादा, एंड उसी इंसान ने आपसे पानी का ग्लास मांगा। हो सकता है कि आपके मन में ये ख्याल आए कि यार पानी का ग्लास देने से बेटर ना मुंह पे पानी फेंकूं इनके, है ना। बट I think हम generally if we are conscious about our thoughts, अगर हम रैशनल बातें कर रहे हैं तो हम ये अग्री करेंगे कि यार this is not the best thing to do, है ना। एंड इस वजह से उस मोमेंट पे इवन दो वो ख्याल आ रहा है कि पानी का ग्लास फेंक के मारते हैं, आप ये चूज़ कर सकते हो कि मैं इस चीज़ पे एक्ट ना करूं। This is exactly how it works even with your negative thoughts. अगर एंग्जाइटी हो रही है कि मैंने ये सवाल पूछा क्लास में तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, इस मीटिंग में अगर मैंने ये चीज़ बोल दी तो लोग मेरे बारे में क्या सोचेंगे, एटसेट्रा। बहुत डिफरेंट तरीके के नेगेटिव ख्याल होते हैं, but all you have to do is realise कि उन ख्यालों पे अगर आप एक्ट ना करो तो धीरे धीरे वो ख्याल आने अपने आप ही कम भी हो जाते हैं। That is simply how our minds work.
एडवाइस नंबर थ्री, बहुत बार हम या तो पास्ट के बारे में सोच रहे होते हैं या फ्यूचर के बारे में सोच रहे होते हैं, एंड दोनों ही चीज़ें प्रेजेंट में एग्जिस्ट करती हैं। What do I mean by that? हम बहुत बार इस चीज़ पे फोकस कर रहे होते हैं कि पहले क्या हुआ एंड हम उसके बारे में या तो उसके वाई निकालने की कोशिश कर रहे होते हैं कि ऐसा क्यों हुआ हमारे साथ, या फिर हम फ्यूचर के बारे में सोच रहे होते हैं एंड एंक्शियस हो रहे होते हैं कि यार ऐसा ना हो जाए, ऐसा ना हो जाए, एटसेट्रा। जबकि if you think about it, whatever is happening is actually happening in the present moment. And ये जो सारे ख्याल हैं, पास्ट के बारे में ख्याल जो हमें डिप्रेस करते हैं, फ्यूचर के बारे में ख्याल जो हमें एंक्शियस करते हैं, ये सभी चीज़ें एक्चुअली में प्रेजेंट में प्ले आउट कर रही हैं। तो if you become conscious of your thoughts, अगर आप देखने लगो कि आप पास्ट के बारे में ज़्यादा सोच रहे हो या फ्यूचर के बारे में ज़्यादा सोच रहे हो, एंड बस इस चीज़ को एक प्रेजेंस में लेके आओ कि क्या मुझे इस थॉट पे कुछ एक्शन प्रेजेंट में लेना भी है। अगर नहीं लेना तो अगेन जैसे मैंने एडवाइस नंबर टू में बोला, अगर आप उन चीज़ों पे फोकस करना कम करोगे वो ख्याल अपने आप आने भी कम हो जाएंगे। That is simply how it works. Bring all of this to your conscious attention. देखो कि प्रेजेंट मोमेंट में क्या एक्शन लेना है एंड आगे बढ़ो। Advice number four, do not run away from your thoughts. What do I mean by that? बहुत बार ऐसा होता है कि ये जो परेशान करने वाले ख्याल हमारे दिमाग में आ रहे होते हैं, हमें लगता है कि इसका सॉल्यूशन क्या है कि मैं इस बारे में सोचूंगा ही नहीं, मैं इस बारे में सोचूंगी ही नहीं। ऐसे हमारा दिमाग काम ही नहीं करता। फॉर एग्जाम्पल, अगर मान लो हम एक काउंसलिंग सेशन में हैं, मैं आपको बोलूँ कि don't think about your ex, I think अगले दस पंद्रह मिनट तक आप सिर्फ अपने एक्स के बारे में ही सोचोगे। This is exactly how our minds work. तो इसलिए आप फोर्स नहीं कर सकते कि मैं इस चीज़ के बारे में सोचूंगा ही नहीं या मैं इस चीज़ को अपने दिमाग में आने ही नहीं दूंगी। That is not how it works. जैसे मैंने पहले भी बोला, you cannot control what comes up in your mind. But अगर ऐसे ख्याल आते हैं आपके माइंड में, just become aware of them, stay present, be still and understand कि ये ख्याल ही है, it will pass. You don't have to act out on all of your thoughts, right? My fifth and final advice is again something जो कि शायद मैं अपने हर काउंसलिंग सेशन में अपने हर क्लाइंट को दे चुका हूँ कि you need to understand that not every thought that pops into your mind is true. What do I mean by that? बहुत बार ऐसा होता है कि हम किसी सिचुएशन के बारे में कुछ सोच रहे हैं एंड एक तरीके से ख्याली पुलाव बना रहे हैं, वो मेरे बारे में पक्का ये सोचता होगा, वो मेरे बारे में पक्का ये बोलती होगी उसको, एटसेट्रा एटसेट्रा। एंड वो सारी ही चीज़ें इफ़ वी जस्ट अंडरस्टैंड कि वो हमारे दिमाग में चल रहा है, we can not even ever be sure कि वो सच है भी या नहीं। तो अगर आप मान लो आप, आप किसी अपने नेफ्यू को, अपनी नीस को कोई एडवाइस देना चाहते हो एंड वो आपसे सारी बातें जो कर रही है वो सब ख्याली पुलाव है एंड आप ये चीज़ देख पा रहे हो बट वो नहीं देख पा रही, आपकी सबसे पहली एडवाइस उसको क्या होगी? जस्ट सी कि आप खुद जो बातें कर रहे हो वो आप खुद बना रहे हो, ये सच नहीं है, राइट? एंड इसका एक्शन आइटम क्या है? अगेन जो हमने इस पूरी वीडियो में बात की, इन ख्यालों को आने दो, let them pass because they are temporary thoughts. At the end of the day Bring all of this into the present moment, into your conscious attention, and फिर देखो इस पे एक्शन लेना भी है या नहीं। मोर ऑफन देन नॉट ये जो फॉल्स ख्याल हमारे दिमाग में आ रहे होते हैं, जो फॉल्स स्टोरीज बन रही होती हैं, इन पे हमें कुछ एक्शन लेना ही नहीं होता। बट क्योंकि हम इस तरीके से सोचते नहीं हैं, हमें अपनी सारी अपनी सारी कहानियाँ सच लगती हैं, we keep acting on them and it doesn't even serve us. With this, I think I come to the end of everything I wanted to talk about in this video. I think ये जो मैंने सारे टिप्स कवर किए, all of them deserve a separate video on each single topic, and that is my plan in the coming ones for this channel. So if the content resonated with you, consider subscribing to the channel and share this video with as many friends as you can, especially the ones who you think will benefit from it. I think there are a lot of people who will benefit from understanding more about how their own minds work. And along those lines, मैं एक वीडियो सजेस्ट करना चाहूँगा अपनी, where I was talking about how our minds prefer bad news over good news. I think it's a very worthy watch. इस कॉन्टेक्स्ट में जो हमने इस वीडियो में बात की, उस कॉन्टेक्स्ट में बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है। Make sure you check it out. Until next time, peace out.